आपको बता दे कि इन दोनों रेत माफिया का उमरिया जलागड बना हुआ है कई जगे से अभैद रूप से रेत का परिवाहन किया जा रहा है कहीं की टीपी तो कहीं का ख़दाले इस तरह सेकडो ट्रक लोड होकर निकल रहे है सेकडो में फर्राटेदार स्पीड से निकल रहे है सडको पर फर्राटेदार स्पीड से निकल रहे है रेत के लोड बाहन रोड में कहीं भी लुड़क जाते है कभी भी हो सकती है बड़ी घटना बड़ी बड़ी जैसी भी मसीनों द्वारा नदी में उतार करके बीच नदी में सड़क बना करके रेत का परिवहन किया जा रहा है जिसमें नदी का जलिस्तर सूखने के कगार पर है किसानों की सिचाई का मात्र साधन नदी है जिसे खनिज म माफिया के द्वारा नदी को इतना गहरा खोद करके रेत निकाला जा रहा है जिससे कभी भी बड़ी घटनाएं हो सकती हैं जहां इन दोनों पसु पक्षियों वह मवैसियों को पानी पीने के लिए बूंद-बूंद पानी को तरस्ते नजरा रहे हैं देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर